नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का pathfinder पर। दोस्तों, इंडिया ने अपने मित्र राष्ट्र रशिया और उनके प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन उनको कहीं ना कहीं ह्यूज एम्बैरेसमेंट से बचाया है। जी हां दोस्तों, इंडिया ने यह भी प्रूव किया है कि इंडिया वेस्टर्न प्रेशर में टूटने नहीं वाला, अनलाइक इंडोनेशिया। इंडिया वो देश है जो कि अपने हितों की और अपने मित्र राष्ट्रों के हितों की भी रक्षा कर सकता है। दोस्तों, जयशंकर जी ने तो यहां तक कह दिया ये g20 है, unsc नहीं। क्या हुआ है आपको बता देता हूं। दोस्तों, इंडिया के फॉरेन मिनिस्टर श्री जयशंकर जी ने कंफर्म कर दिया है कि g20 summit में ukraine को इनविटेशन नहीं मिलने वाला। आप सोचेंगे g20 summit तो कंटिन्यूअसली चल रही है। दोस्तों बिल्कुल सही कह रहे हैं आप, कंटिन्यूअसली चलती है, अलग-अलग चीजों की चलती रहती है, अलग-अलग मुद्दों पे g20 summit में अलग-अलग जगहों पर डिस्कशन चल रहा था। लेकिन फाइनल डिस्कशन दोस्तों सितंबर में होने वाला है नई दिल्ली में, और इसको कहते हैं लीडर समिट, जिसमें 19 देश और 20वां यूरोपियन यूनियन, इन सभी के अगर आप देखें तो हेड्स ऑफ द स्टेट आने वाले हैं, या फिर जो भी उनके लीडर हैं, प्राइम मिनिस्टर भी हो सकते हैं, प्रेसिडेंट भी हो सकते हैं। इसके सिवा अन्य कंट्रीज जिनको इस बार इंडिया ने इनविटेशन भेजा है वो भी यहाँ पे शिरकत करेंगे। अब दोस्तों ukraine काफी टाइम से प्लान कर रहा था, आप देख सकते हैं इस साल की ही बात है, अप्रैल की, जब ukraine ने कहा था उनके, जब ukraine ने अपने, अपने डिप्यूटी फॉरेन मिनिस्टर को भारत भेजा था और वहां पे उन्होंने इंडिया से काफी ज्यादा यहाँ पे रिक्वेस्ट किया था कि इंडिया व्लादिमीर ज़ेलेंस्की को इनवाइट करे g20 के लिए और ukraine जो मुद्दा है उस पर भी ग्रेटर रोल प्ले करे। और उसके बाद इंडिया से पूछा गया तो इंडिया ने कहा था कि अभी हम सोच रहे हैं कि ज़ेलेंस्की को बुलाना है या नहीं बुलाना है। लेकिन अब दोस्तों अगर आप देखें तो फाइनली इंडिया ने क्लियर कर दिया है। अब दोस्तों मैं कह रहा हूं कि ये एम्बैरेसमेंट से बचाया गया है, कैसे? दोस्तों पिछले साल की बात करते हैं जब g20 summit बाली इंडोनेशिया में फाइनल लीडर समिट हुई थी। दोस्तों उसमें भी जब रशिया ukraine वॉर शुरू हुआ था तो ukraine काफी ज्यादा लॉबी कर रहा था कि किसी तरीके से रशिया को g20 summit से बाहर निकलवाया जाए। दोस्तों वो तो जाहिर सी बात है इतना तो कर नहीं पाया, लेकिन वेस्टर्न प्रेशर्स के द्वारा आप अगर देखें तो फाइनली बाली में ukraine के जो, अ, प्रेसिडेंट हैं ज़ेलेंस्की, वो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू पहुंच गए थे और इस तरीके से वो उन्होंने सारे के सारे लीडर्स को एड्रेस किया था और एक वन साइडेड पीस फॉर्मूला भी सामने रखा था जिसमें ukraine के हित थे और मानो जैसे रशिया के हितों की रक्षा नहीं की गई थी क्योंकि वो वन साइडेड था। दोस्तों यहाँ पे काफी ज्यादा आप अगर देखें तो रशिया को एम्बैरेसमेंट का सामना करना पड़ा था। कारण क्या था, ukraine के जो ज़ेलेंस्की थे उन्होंने कंटिन्यूअसली g20 summit में G nineteen, G nineteen, G nineteen करके सभी को एड्रेस किया था। मानो जैसे रशिया के जो रिप्रेजेंटेटिव हैं उनको सिरे से निकार दिया गया हो। दोस्तों यहाँ पे आपको बता देता हूं, इसमें भी पुतिन नहीं गए थे, लेकिन इस बार कहा जा रहा है कि पुतिन खुद आने वाले हैं। तो अगर पुतिन आते और उसमें इस प्रकार से ज़ेलेंस्की इस प्रकार से एड्रेस करते, या तो रशिया को बहुत ज्यादा इससे एम्बैरेसमेंट होता, अन्यथा शायद पुतिन नहीं आएंगे, नहीं आते उस केस में। तो दोस्तों जो भी है, आइए अब इस मुद्दे को डिटेल में देखते हैं, डेप्थ में देखते हैं। पर इससे पहले आगे बढ़े, आप लोगों को बताना चाहूंगा दोस्तों, 15 जून को हम अपने NCERT batch plus CSAT batch plus Agnipath comprehensive GS batch, इसका आगाज कर रहे हैं, शुरुआत कर रहे हैं। दोस्तों 2024 के आईएएस एस्पिरेंट्स के लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है। दोस्तों इसमें एनसीईआरटी का पहले हम फाउंडेशन क्लियर करवाएंगे, सो that अगर आपने किताबें अब तक खोली भी नहीं है तो आपको जरूरत ना पड़े। हम स्टार्टिंग से बिल्कुल फाउंडेशन बनाने से लेकर आखिर तक आपकी मदद करने वाले हैं। पहले हम एनसीईआरटी पढ़ाएंगे सो that आपका फाउंडेशन मजबूत हो। साथ ही साथ सीसैट एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसको अब कहीं ना कहीं इग्नोर नहीं कर सकते। क्वेश्चंस का जो लेवल है डिफिकल्ट होता जा रहा है। और इसके बाद हम शुरू करेंगे अग्निपथ कॉम्प्रिहेंसिव जीएस बैच, जो कि अगर आप देखें तो कंप्लीटली प्रीलिम्स मेंस इंटरव्यू में आपको मदद करेगा। क्यों? क्योंकि इसमें हम एडवांस्ड कंसेप्ट से लेकर सिंपल तक सब कुछ पढ़ाएंगे और जो बहुत सिंपल कंसेप्ट हैं वो यहाँ पे क्लियर हो जाएंगे। इसी बैच में आपको टेस्ट सीरीज भी मिल जाएगी, प्रीलिम्स की भी, मेंस की भी, साथ ही साथ मेंस मेंटरशिप भी है, इंटरव्यू गाइडेंस भी है। दोस्तों इन सब की वैसे तो कीमत अठारह हजार रुपए है, पर जब आप कूपन कोड KC10 का इस्तेमाल करेंगे तो आपको मिलेगा डिस्काउंट और ये आपको अवेलेबल हो जाएगा केवल ग्यारह हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए में। दोस्तों आप देख सकते हैं हमारी जो मेथडोलॉजी है पढ़ाने की, उसका रिजल्ट भी आ रहा है। Unacademy के स्टूडेंट्स हैं 333 से अधिक जो कि टॉपर्स बने हैं। दोस्तों वही टीचर्स जो Unacademy में पढ़ा रहे थे वो अब आपको पढ़ाने वाले हैं, यानी कि प्रोवन सक्सेस रेट है, उसी तरीके से आपको पढ़ाएंगे। तो मेक श्योर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, आप एनरोल कर सकते हैं। इसके बारे में डिटेल में मैं towards the end of the class और आपको बताऊंगा, तो वो भी आप जरूर देखिएगा। और यूज द कोड KC10 तभी आपको डिस्काउंट मिलेगा, अदरवाइज आप महंगी कीमत पे करने के लिए मजबूर हो जाएंगे, तो वो ना करें, डिस्काउंट का फायदा जरूर उठाएं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है। दोस्तों न्यूज में क्या है? न्यूज में है दोस्तों external affairs minister Shri S Jaishankar ji ने कंफर्म कर दिया है कि जिनको हमें बुलाना था हमने उनको बुला लिया है फाइनल g20 summit में, लीडर समिट में। इसमें उन्होंने कहा है, और ये हमने तभी कर दिया था जब हम प्रेसिडेंट बने थे। दोस्तों इस स्टेटमेंट से कहीं ना कहीं जितने भी र्यूमर्स उठ रहे थे कि इंडिया ukraine के प्रेसिडेंट व्लादिमीर ज़ेलेंस्की को बुलाएगा, वो सब का सब ठंडे बस्ते में आप जा चुका है। अब ये र्यूमर नहीं उठेगा।
G20 कंट्रीज को अब क्लियरली बता चुका गया है कि कौन आने वाला है कौन नहीं आने वाला है। तो जयशंकर जी ने साफ साफ कहा, देखिए G20 participation उन मेंबर्स के लिए है, उन ऑर्गेनाइजेशंस के लिए जिनको हमने इनवाइट किया है, क्योंकि हम G20 प्रेसिडेंट हैं इस साल, जाहिर सी बात है और किसी को तो बुलाएंगे नहीं। उन्होंने ये भी कहा कि देखिए ukraine तो G20 मेंबर है नहीं और रशिया वहीं पे G20 मेंबर है, तो जाहिर सी बात है कौन आएगा, रशिया आएगा, ukraine नहीं आ पाएगा। उन्होंने दोस्तों और एक बात कही, उन्होंने कहा कि G20 unsc नहीं है। इसका क्या मतलब दोस्तों, यहां पे उन्होंने कहा कि देखिए G20 का जो पर्पस है वो बहुत इंपॉर्टेंट है कि ये जो 20 इकोनॉमीज हैं जिनकी अगर आप देखें तो 75% ऑफ इंटरनेशनल ट्रेड में जिनका कंट्रीब्यूशन है, 80% ऑफ ग्लोबल जीडीपी में कंट्रीब्यूशन है, 60% ऑफ ग्लोबल पॉपुलेशन है। आप देख सकते हैं इंडिविजुअली 2021 का डेटा है, कौन कहां पर है। इंडिया 3.2 ट्रिलियन दिखा रहा है, इसमें अब और ज्यादा हो चुका है। तो इस प्रकार से ये सारी इकोनॉमीज हैं, उनमें बेहतर कोऑपरेशन हो सके, ये है G20 का पर्पस। उन्होंने भारत के पीठ को थपथपाते हुए कहा, देखिए G20 का जो रियल बिजनेस था वो हमने वापस से फोरफ्रंट पे इस साल लाया है। इनडायरेक्टली कहा कि पिछले साल इंडोनेशिया में क्या हुआ था कि इसको पॉलिटिसाइज कर दिया गया था, इस बार वो हम नहीं होने देंगे। उन्होंने कहा ये प्राइमरी फोरम नहीं है, unsc है जहां पे international peace and security पर डिबेट करने के लिए वो प्राइमरी फोरम है, G20 उसके लिए नहीं बना है। उन्होंने कहा मानते हैं international peace security इंपॉर्टेंट है, लेकिन अन्य इश्यूज भी हैं, food and energy security, green financing, उन सबको भी G20 स्टेज में प्रोमिनेंस देना चाहिए। उन्होंने कहा देखिए भारत ने किस प्रकार से इस साल ग्लोबल स्किल्स मैपिंग जैसा कंसेप्ट सामने रखा है। यहां पे आप देख सकते हैं जोधपुर में G20 summit हुआ था, वहां पे ग्लोबल स्किल्स गैप पर डिस्कशन हुई थी और वहीं से निकल के आया है ग्लोबल स्किल्स मैपिंग, जिसमें उन्होंने कहा कि दुनिया में जहां पे स्किल्ड पॉपुलेशन है और जहां पे उस स्किल की डिमांड है, ये दो अलग-अलग ज्योग्राफी है, तो इनको मैप करना बहुत आवश्यक है और तभी ग्लोबल इकोनॉमी कोऑपरेट करके आगे बढ़ सकती है। और ये जो मेन काम है G20 का, ये हमने कर दिखाया है। दोस्तों यहां पे अब बात करते हैं इंडिया ने कैसे रशियन प्रेसिडेंट पुतिन को बचाया है। दोस्तों आपको याद होगा इसी साल की बात है, जी सेवन समिट में इंडिया को भी बुलाया गया था और साथ-साथ ज़ेलेंस्की भी वहां पर थे। तो Indian prime minister Narendra Modi ji Zelensky से डायरेक्टली मिले भी थे और वहां पर अगर आप देखें तो बाकी देशों ने भी कहीं ना कहीं जाहिर सी बात है प्राइम मिनिस्टर पर दबाव डाल बनाया होगा कि ज़ेलेंस्की को G20 में भी बुलाएं। आइस ब्रेकिंग हो चुकी थी यहाँ पे। दोस्तों यहाँ पे आपको बता देता हूं कि ज़ेलेंस्की को अगर G20 summit में बुलाते तो बहुत बड़ी समस्या होती, क्योंकि इस बार डायरेक्टली व्लादिमीर पुतिन खुद आने वाले हैं, तो ये दोनों आमना सामना उनका होता। अगर ये स्वयं नहीं आते, टेलीकॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू सबको एड्रेस करते, तब भी रशिया के बारे में ही बुला भरा बुला भरा माफ कीजिएगा, भला बुरा कहते। इसके सिवा अगर आप देखें तो, तो पूरा मुद्दा होता ना, G20 लीडर समिट है, वो प्लेटफॉर्म है जहां पे ये सारी बातें सकारात्मक चीजों पर फोकस किया जाए, इकोनॉमिक कोऑपरेशन है ना, एनवायरनमेंट, इन सारी चीजों पर बात हो, फूड सिक्योरिटी, एनर्जी सिक्योरिटी, इन मुद्दों पर बात हो, ग्लोबल कोऑपरेशन पर बात हो, वो सब साइड लाइन हो जाता और पूरी बात रशिया ukraine की होती। और जाहिर सी बात है इतने सारे बाकी जी सेवन कंट्रीज भी होते तो कहीं ना कहीं रशिया को कॉर्नर आउट किया जाया जाता और एम्बेरसमेंट होता रशिया के लिए। वो सब से भारत ने इस साल रशिया को बचा लिया है। दोस्तों हालांकि यहां पे आपको क्लियर कर देता हूं, इंडिया ने साफ साफ कह दिया है हम कहीं से भी पार्टीजन नहीं है, हम दोनों को सपोर्ट करते हैं। ukraine की भी बात करें तो अप्रैल में ही आप देख सकते हैं यहाँ पे deputy minister of foreign affairs Ukraine की भारत आई थी, एमीन जैफर, एमीन जैफरोवा, ये भारत आई थी और इस वक्त इन्होंने इंडिया को कहा कि हमें मेडिसिन चाहिए, मेडिकल इक्विपमेंट्स चाहिए और वॉर डैमेज इंफ्रास्ट्रक्चर को अब रीबिल्ड करने में भारत की सहायता चाहिए। और उन्होंने कहा कि ukraine का डिजायर भी है कि वो stronger and closer relationship with India रखे। तो इस पे इंडिया ने रिस्पॉन्ड करते हुए एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्ट्री ने कहा कि हम सिर्फ मेडिसिन और मेडिकल इक्विपमेंट्स ही आपको नहीं भेजेंगे, आपको स्कूल बसेस भी भेजेंगे। जहां तक बात है तीसरे डिमांड की, इंडिया ने कुछ कहा तो नहीं, लेकिन रीबिल्ड वॉर डैमेज इंफ्रास्ट्रक्चर, अभी तो वॉर बाकी है और डैमेज भी बहुत बाकी है, तो उसके बाद भारत जरूर इस पर भी चर्चा करेगा, लेकिन इस वक्त तो इंडिया ने कहीं ना कहीं इसे इग्नोर किया है। इसके सिवा दोस्तों आपको कह देता हूं, ukraine वैसे काफी ज्यादा प्रो पाकिस्तान टिल्ट भी रखता है। आपको मालूम होगा पाकिस्तान से काफी अम्यूनिशन ukraine को सप्लाई किया गया है और बदले में भी ukraine ने पाकिस्तानी हेलीकॉप्टर्स को रिपेयर ओवरहॉल करने में मदद के लिए एसेंशियल इक्विपमेंट्स प्रोवाइड किए हैं। तो यहाँ पे कहीं ना कहीं जाहिर सी बात है फिर भी इंडिया ने ukraine की मदद की है, आगे भी करेगा। और जो भी है दोस्तों इंपॉर्टेंट टॉपिक इसमें यही था कि अब भारत में होने वाले G20 लीडर्स समिट में जो मुद्दा है g20 का वो है ग्लोबल कोऑपरेशन, स्किल डेवलपमेंट, साथ साथ environment, green financing, food security, energy security, मुद्दा वही रहेगा। कहीं से भी इसको कोई थर्ड पार्टी आके इस मुद्दे को डाइवर्ट नहीं करेगा। दोस्तों आज की क्लास पसंद आई होगी तो लाइक जरूर कीजिएगा, पीडीएफ का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, कुछ भी सवाल है तो आप पूछ सकते हैं। वापस याद दिला देता हूं, NCERT batch plus CSAT batch plus Agnipath comprehensive GS batch, ये कॉम्बो आपके लिए हम लेकर के आए हैं ग्यारह हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए में। यानी आपने कुछ भी नहीं पढ़ा तो आपको बेसिक्स भी पढ़ाएंगे, सीसैट भी पढ़ाएंगे, एडवांस टॉपिक्स भी पढ़ाएंगे। इस तरीके से पढ़ाएंगे कि कहीं ना कहीं आप प्रीलिम्स, मेंस, इंटरव्यू तीनों प्रोसेस में आपकी मदद करेंगे। मेंस मेंटरशिप भी है, इंटरव्यू गाइडेंस भी है। क्या पढ़ रहे हैं आप टेस्ट करें, उसके लिए टेस्ट सीरीज भी दे रहे हैं आपको। नौ सौ से अधिक घंटे लाइव क्लास तो केवल और केवल बोध और अग्निपथ में ही होने वाले हैं एनसीईआरटी बैच में। और आप देखें दो सौ से ढाई सौ घंटे ऊपर जाएगा, यानी कि आप देखें तो इतनी ज्यादा क्लासेस होंगी, बेसिक एडवांस सब कवर होगा।
अग्निपथ अकेले या बोध अकेले में आप देखेंगे तो प्रीलिम्स मेंस इंटरव्यू का व्यापक कवरेज हो रहा है। चालीस टेस्ट प्रीलिम्स के हैं, दस टेस्ट मेंस के मिल रहे हैं, मेंस मेंटरशिप है, इंटरव्यू गाइडेंस है, एनसीईआरटी बैच अलग है। दोस्तों आप चाहें तो अगर आपने बेसिक्स पढ़ रखा है तो आप अग्निपथ कोर्स में भी एनरोल कर सकते हैं। सात हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए में उपलब्ध है जब आप KC10 कोड का इस्तेमाल करेंगे। वैसे ही आप चाहें तो हिंदी माध्यम में पंद्रह जुलाई से बैच स्टार्ट है, आप KC10 कोड यूज करके बोध में भी एनरोल कर सकते हैं। एनसीईआरटी बैच की बात करें दोस्तों तो चार हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए में आपके लिए सेपरेटली केवल एनसीईआरटी भी हम प्रोवाइड कर रहे हैं, जिसमें बेसिक्स कवर होंगे। पंद्रह जून से बैच स्टार्ट है। ज्योग्राफी समुद्र मंथन है दोस्तों, ग्यारह जून को एनरोल कर लें। सीसैट कोर्स भी सेपरेटली भी आप चाहें तो ले सकते हैं। अग्निपथ प्रीलिम्स टेस्ट सीरीज भी चाहे तो सेपरेटली ले सकते हैं। मेंस टेस्ट सीरीज भी आप चाहें तो सेपरेटली ले सकते हैं। दोस्तों हमारी टीम है बहुत ही एक्सपीरियंस्ड है, पर्सपेक्टिव सीरीज भी देखें और हमें हमारे सारे सोशल मीडिया हैंडल्स पर जरूर फॉलो करें।